नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल LEARN AND GROW में। आज हम डिस्कस करेंगे Block & Tackle के बारे में। जो हमारी लिफ्टिंग मशीन्स होती हैं या हम बात करें पुलीज़ की, तो उसके अंदर ये दो टर्म आती हैं, Block & Tackle. तो block और tackle क्या होता है, यहाँ पे हमने दो फिगर बनाई हैं इसको आसानी से समझने के लिए, ताकि आप इसको आसानी से समझ सकें। तो block क्या होता है, देखिए आपने पुलिस देखी होंगी, जो हमने पहले फर्स्ट सिस्टम डिस्कस किया, सेकंड सिस्टम, थर्ड सिस्टम, इस तरह से। जो पुली क्या होती हैं, अप और डाउन वर्टिकल रूप में उसको कंबाइन किया जाता है रोप और चेन के थ्रू। तो लेकिन क्या करें, अगर हम उनको एक ही block में, मान लीजिए एक ये केस है, उसके अंदर एक सिंगल पुली या एक केस के अंदर डबल पुली या एक केस के अंदर तीनों पुली या थर्ड तीन पुली हम हॉरिजॉन्टली प्लेस कर दें, वो तो वर्टिकली थी, अब हम इनको हॉरिजॉन्टली प्लेस करके एक block बना लें, तो इस चीज़ को हम बोलते हैं block. कि एक पुली, दो पुली या तीन पुली का एक ग्रुप बना के हॉरिजॉन्टली उनको प्लेस करके एक शाफ्ट के ऊपर और एक block बना लें, तो इस चीज़ को बोलते हैं block. क्योंकि हमें कई जगह ज़रूरत पड़ती है दो तीन चार पुलीज़ की जो भी होती हैं, तो हम उनका block बना लेते हैं। तो इस तरह से देखिए इसको हम बोलते हैं block पुली, जो block जो पुलीज़ के केस में है। और tackle क्या होता है, देखिए जो आपने ये block बनाए, अब आपको क्या करना है, इन्हीं block का यूज़ करना है, किसी को फिक्स करना है, किसी को मूव करना है। तो जब आप इस तरह से उनकी अरेंजमेंट करते हैं, जैसे ऊपर एक block ले लिया, नीचे एक मूवेबल block ले लिया, ऊपर फिक्स block ले लिया, नीचे मूवेबल block है ये सारा, ये क्योंकि ये मूव करेगा और ये फिक्स रहेगा। तो इस तरह के जब आप block बना लेते हैं, block बनाने के बाद उनको रोप के थ्रू, चेन के थ्रू कनेक्ट करते हैं, ताकि आप किसी लोड को लिफ्ट कर सकें एफर्ट को अप्लाई करके, या किसी भी काम में आप इसको ला सकते हैं। तो इस चीज़ को बोलते हैं कि रोप के थ्रू कंबाइन करना ब्लॉक्स को, और इस चीज़ को हम बोल सकते हैं tackle. तो ये बोलते हैं हम इसको tackle, और ये बोलते हैं block. Block बना के उनको अगर हमें रोप या चेन के थ्रू कंबाइन करना है लोड को लिफ्ट करने के लिए, या कोई भी काम इसे आप ले सकते हैं, तो उसको बोलते हैं tackle. तो एक बहुत ही सिंपल सी टर्म है, लेकिन हमें पता होनी चाहिए कि block क्या होता है और tackle क्या होता है। तो thank you video देखने के लिए, और ज़्यादा अपडेटेड वीडियोज़ के लिए आप हमारे चैनल LEARN AND GROW पे हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you.